प्राइबाद में नैशनल हाइवे नो की एक साइड पर बाड का पानी पहुँच गया है ट्रैफिक को डैवर्ट कर हाइवे को वन वे किया गया है और बकाइदा अलर्ट जारी किया गया है हालात इतने खराब हुए है कि खुद उपाइब मिट्टी के बैग उठा कर काम में मजदूरों का हाथ बटा रही है उपाइब डॉक्टर मंदीब कोर ने कहा कि इस समय सभी को मिलजूर कर बाड के हालात से लड़ने की जरूरत है परशाशन ने आबादी को बचाने के लिए जी जान लगाई हुई है अभी तक हम काम्याब है कि कहीं पर भी आबादी में पानी नहीं गया है और कहीं पर जानी नुक्सान नहीं हुआ है उपाईक द्वारा खुद मजदूरों को हेल्प करने को लेकर पूछे गए सवाल में उन्होंने कहा कि सभी मिलजूर कर सहयोग करेंगे तब ही हम आपदा का सामना कर पाएंगे और भी सफल इसी वज़े से रह पाए हैं खुद SP मेडम और मैं दस दिन से लगातार एक ही गाड़ी में साथ साथ है और लोगों की सेफ्टी के लिए पूरी कोशिश कर रहे है SP आस्था मोदी ने कहा कि बाड का पानी लगातार बढ़ रहा है और हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि सबी लोग सुरक्षित रहें हाइवे पर एक साथ से बाड का पानी आ गया है जिसके कारण हमने ट्रैफिक को धागड गाउं के पास से और दूसरी साथ दर्यापुर गाउं के पास से दैवर्ट किया है हाइवे को वन वे किया है हाइवे पर बाड देखने के लिए लोगों की भीड उमड रही है और कुछ लोग सेल्फी खीचने के लिए भी बड़ी संक्या में हाइवे की तरफ आ रहे है जेने कंट्रोल करने के लिए हाइवे पर सुरक्षिया बढ़ाई गई है अभी तक सभी लोग आपस में मिलजूल कर हालात को संबाले हुए है और हमें लगता है कि हम सभी को सुरक्षित रखपाएंगे और एक दो जगा तो हमने चिनाई ही करा दी है क्योंकि वहां से लो लाइंग अरिया था पानी निकलने के हो थे बाकी जो है प्राइमेरिली यह जो ब्लॉकेज़ हैं जो नैचरल फ्लो वाटर के आगे जो ब्लॉकेज़ हैं हम उन पॉइंट्स पे जाके आए हैं और वहां से ह नहीं है ने उनको उस पानी को वहां से एकजेट दिया है कि यहां से पानी मिफिटा जाए क्वा पानी जी वारिश्ज़ नहीं है कि यह पीछे से बाध लाइसार गटी राय है वह तो ऐसी सासी पर बताएंगय की वेदर रिपोर्ट तो यहां फत्याबाद तो बारिषrí की क उसका उसकी तो पूरी है बाकी और रहाईशी एरिया में नुकसान नहीं है मैंन पावर सफिशेंट है ऑफिसर बहुत अच्छे है सारा काम बहुत स्मूदली चल रहा है हाँ जी साब अलर्ट पे है पर पानी नहीं आएगा मतलब ठीक है हम तो एक ही गाड़ी में पिछले दस दिनों से हम तो लगी हुए है और तभी इसका वही रिजल्ट है हमारे जितने भी सेंसेटिव लोकेशन से उसके हमने डिप्लाउमेंट करी हुई है ताकि वहां पर कोई क्लाश ना हो लोगों का और लोगों की सेटी भी बनी रहे कि काफी लोग है जो बाड़ के पानी को देखने के लिए सेल्फी बनाने के लिए आ रहे हैं तो उनकी भी सेफटी को ध्यान में रखते रहे हैं वहां पर भी सारी पिछोलिक हमने लगा दी है और रात में या शाम के टाइम अंधेरे के बाद कोई मोटर साइकल आक्सेड़ कोई गलती से पानी में ना चले जाए इसलिए जहां जहां पानी का बहाव है वहां पर हमने ड्यूटी लगाई है ताकि वो लोग बॉन हो सके कि यहां पर ना जाएं यहां पर घटा है इसके साथ साथ जहां पर भी आफशक्ता है आफशक्ता अनसार पुलिस की पर बहुत भीड उमर्ड रही थी जिनको फिर फाइनली पुलीस ने उनको वापस घर भेजा तो सबकी सेफटी को देखते हुए जरूरी था कि हम एक साइट जो है हाईवे की बंद कर रहे और इसमें यह भी है कि अभी हाँ पर जो प्रोटेक्टिव मेंशन है जो ले रहे ह है तो उसमें आफ शकता है उसमें हैं हैं जेसी बीस मूफ कर रहे हैं तो अगर वहां पर नॉमल ट्राफिक रहेगा तो एक तो इनकी मूवमेंट में बाधा आएगी और दूसरा जो आम जंत हैं की सिक्योरिटी भी उससे कॉम्परमाइज होती है रिलीफ वर्क के बीच में लिए को ड़ायवर्ट कर दिया गया है डांगर से ट्राफिक डाइवर्ट कर रहे हैं वहां पे भी है दरिया कुट पे है ट्राफिक अलड़ी डाइवर्टेड है थोड़े बहुत विवाद यह सारी जिगें हो रहे है पर मैं यही करूँगी सबसे कि वो लोग सायम रखें जहां पर भी इस तरह के विवाद होते हैं, पुलिस के प्रशासन के लोग जाके उन्हें समझा रहे हैं, शांत कर रहे हैं और जो भी ओवरॉल जो बिग पिच्चर में, डिस्ट्रिक के लिए जो सबसे अच्छा डिसिजन है, वही हम लोग लेने का प्रयास करते हैं जिससे डिस्ट्रिक्ट से निकासी हो पाने की, जो पानी है, जो उसका नाच्रल ग्रेडियंट है, जो नाच्रल फ्लो है, उसकी तरफ जाए, उसके लिए जो सबसे सुटिबल डिसिजन है, वही लेने का प्रयास किया जाता है पर फिर भी मैं लोगों से बूलूँगी कि थोड़ा सही हम रखे, इस ताइम पर हम लोग सेलफिश नी हो सकते कि अपनी गारी, अपना घर, अपना खेर देखे, इस ताइम पर हमें पूरा बड़ा पिच्छर लेके पूरे डिस्टिक के लिए, सब के लिए, पूरे एरिया के पर फिर भी पुलिस और प्रशासन मिल्कुल मुस्तायद है, कहीं पर इशू होता है, तो सब लोगी कटे पहुंचके उसको निप्ता देते हैं